हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? I hope कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं सेक्शन डी के क्वेश्चन नंबर 35 के और वाले पार्ट के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इससे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। साथ ही साथ अभी तक हमें Telegram पे ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से Telegram पे भी ज्वाइन कर लोगे। ए पार्ट में क्या दिया हुआ है? A doctor has advised Sameer to reduce the sugar intake in his diet. Doctor है जो Sameer को एडवाइस करते हैं कि तुम जो शुगर ले रहे हो अपनी नॉर्मल डाइट में उसे reduce कर दो एंड do regular exercise, और साथ ही साथ क्या है, आपको रेगुलर exercise भी करना होगा। After checking his blood test report, ये कब बोलते हैं? जब उसके ब्लड टेस्ट रिपोर्ट को वो चेक करते हैं। Which disease do you think Sameer is suffering from? वो कौन सा होगा? डायबिटीज से होगा, तभी शुगर को reduce करने का बात कर रहा है। तो यहां पर सिंपल फॉर्म में आंसर लिख देंगे कि Sameer, Sameer is suffering from, है ना, Sameer is suffering from, है ना, सफरिंग फ्रॉम क्या लिख देंगे? डायबिटीज, है ना, Sameer is suffering from diabetes, diabetes, ठीक है। चलो एक तो आंसर हो गया। Name the hormone responsible for this disease, हमें बताना है कि कौन सा हार्मोन जो है वो रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए, ठीक है। तो यानी कि सबसे पहले हमें हार्मोन का नाम बताना है, तो हार्मोन कौन सा होगा? इंसुलिन, है ना, इंसुलिन। और इसी को डिक्रीज करने के लिए हम लोग इंसुलिन का इंजेक्शन भी लगाते हैं। And the organ producing the hormone, कौन सा ऑर्गन जो है वो सिंपल फॉर्म में ये प्रोड्यूस करता है हार्मोन, तो ये कौन सा ऑर्गन होता है? बिल्कुल पैनक्रियाज, है ना। कौन सा होता है? That is pancreas ही जो होता है वो इंसुलिन, इंसुलिन। अच्छा इंसुलिन बहुत खतरनाक लिखा मैंने, इंसुलिन लिख दिया हूं मैं, है ना, इंसुलिन, ठीक है। हम्म, अब उसके बाद ये क्या होता है? पैनक्रियाज, है ना, पैनक्रियाज ये आपको देखने को यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ स्पेलिंग में मेरे को लगता है जैसा मिस्टेक है, यहाँ पर ई नहीं होता और यहाँ पर भी ई नहीं होता, ठीक है। तो इसको लिख लेते हैं थोड़ा अच्छे से, इंसुलिन, हाँ यही होता है ना, और ये होता है पैनक्रियाज, ठीक है। चलो अच्छी बात है। अब बी पार्ट में आओ, ठीक है। इसमें से 3 नंबर आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब 2 नंबर के लिए और पढ़ लेते हैं। 2 नंबर क्या दिया हुआ है? Which hormone is present in the area of rapid cell division, है ना, कौन सा, कौन सा दिया है? रैपिड सेल डिवीजन के लिए कौन सा हार्मोन जो है वो सिंपल फॉर्म में रिस्पॉन्सिबल होता है? साइटोकाइनिन। कौन सा होता है? साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन, है ना, स्पेलिंग में भी सही होना चाहिए, ठीक है। हम्म, साइटोकाइनिन, ठीक है। उसके बाद दिया हुआ है and which hormone inhibit the growth, और कौन सा हार्मोन जो है, जब इसके हम लोग टेस्ट कर रहे थे ना, यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चन देख रखा था, तो बहुत सारे हमने क्वेश्चन जो है वो कर रखा है, ठीक है। तो कौन सा हार्मोन जो है ग्रोथ के लिए है, दैट इज एब्सिसिक एसिड। कौन सा है बताओ, that is abscisic acid, abscisic acid, ठीक है। तो इस टाइप से आपने बहुत ही सिंपल तरीके से इसका आंसर जो है वो कर दिया है। तो ऊपर के लिए 3 मार्क्स, यहाँ पर आपको मिलेंगे 1 मार्क्स और यहाँ पर आपको मिलेंगे 1 मार्क्स। इस टाइप से 5 मार्क्स जो है वो आपका कंप्लीट होता है। आई होप कि ये पार्ट आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है वो किया है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर 37 के सॉल्यूशन के साथ। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। साथ ही साथ Telegram पे ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से ज्वाइन भी कर लोगे।